Welcome to our YouTube channel और आज हम बात करने वाले हैं DIVISIONAL ACCOUNTANT की JOB PROFILE की। इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि DA क्या होता है, उसकी SALARY कितनी होती है, nature of the job क्या है, उसके प्रमोशन एस्पेक्ट्स क्या हैं और इस जॉब के क्या फ़ायदे तथा क्या नुकसान है। तो सबसे पहले ये जान लेना ज़रूरी है कि यह जॉब आपको SSC CGL का EXAM क्लियर करने के बाद ही मिलती है। DIVISIONAL ACCOUNTANT CAG के अंडर आता है और बयालीस सौ ग्रेड पे की नॉन गैस्टेड पोस्ट होती है। अगर इन हैंड SALARY की बात करें तो आज के टाइम के हिसाब से आपकी लगभग SALARY बनेगी पचास हज़ार रुपये। यह एक्स वाई जेड सिटीज़ पर वेरी करता है, मतलब यह पचास से ज़्यादा भी हो सकती है और पचास से कम भी हो सकती है। इसके अलावा आपको एच आर ए मिलेगा अगर आप गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी हाउस नहीं लेते हैं। साथ ही आपको ट्रांसपोर्ट अलाउंस भी मिल सकता है यदि आपको डिपार्टमेंट की तरफ से ट्रैवल करना पड़ता है। इसके अलावा आपको लिमिटेड मोबाइल बिल्स भी मिलते हैं। अब बात करते हैं प्रमोशंस की। जो पहला प्रमोशन लगता है वो तीन से पाँच साल में लगता है और आप छियालीस सौ ग्रेड पे पे पहुंच जाते हैं, DIVISIONAL ACCOUNTANT ऑफिसर सेकंड। इसके बाद नेक्स्ट प्रमोशन पे आप अड़तालीस सौ ग्रेड पे पे पहुंच जाते हैं, DIVISIONAL ACCOUNTANT ऑफिसर फर्स्ट। इसके बाद आप अपने कैरियर में चौवन सौ ग्रेड पे पर भी पहुंच सकते हैं, जो होता है सीनियर DIVISIONAL ACCOUNTANT ऑफिसर। लेकिन ये सारा प्रोसेस इंटरनल एग्जाम्स पर भी काफ़ी डिपेंड करता है। अब बात करते हैं nature of the job की। यह एक सिंपल सी डेस्क जॉब है जो नाइन टू फाइव चलती है। काम की बात करें तो बहुत कम WORKLOAD होता है। अगर आप किसी EXAM की तैयारी करना चाहते हैं तो आपको उसके लिए सफिशिएंट टाइम मिलेगा। बेसिकली इसमें करना क्या होता है, आपको अदर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के फाइनेंशियल डाटा को मैनेज करना होता है और आप ही बहुत सारे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। मतलब आपके पास अच्छी खासी अथॉरिटी होती है, आप बिना किसी सीनियर ऑफिशियल के इंटरफेयर के मेजर डिसीजन ले सकते हैं। आपके ऑफिस में आपका कोई बॉस नहीं होता है। जैसे कि अदर CGL जॉब्स में अगर देखा जाए तो उन्हें मॉनिटर करने के लिए कोई आईएएस या पीसीएस अधिकारी होता है, जबकि आपके पास ऐसा कुछ ही नहीं, कुछ नहीं होता है। आपके पास अपना एक सेपरेट केबन होता है। अगर CGL की सभी जॉब्स की बात करें तो यही एक अकेली जॉब है जो आपको ऑफिसर वाला फील भी देती है। अब बात करते हैं इस जॉब के क्या-क्या ADVANTAGES हैं। पहला तो यही कि वर्क PROFILE एकदम इंडिपेंडेंट होती है, आपको एक सेपरेट केबन मिलता है और साथ ही आपके काम को आसान बनाने के लिए एक पियोन और असिस्टेंट्स भी मिलते हैं। आप अपने ऑफिस के बॉस होते हैं, कोई आपके काम में इंटरफेयर करने वाला नहीं होता है। आपको किसी सीनियर के इंटरफेयर के बिना अपनी अथॉरिटी को यूज़ करने की फुल आज़ादी होती है। आपके ऑफिस में भी आपकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट होती है और WORKLOAD बहुत ही कम होता है। अब बात करते हैं इस जॉब के DISADVANTAGES की। पहला है, यदि आप किसी अदर स्टेट में फंस जाते हैं तो आप वहाँ ज़िंदगी भर फंसे रहेंगे, क्योंकि इसमें अदर स्टेट में ट्रांसफ़र नहीं होता है। म्यूचुअल होते हैं लेकिन वो बहुत मुश्किल से मिलते हैं, मतलब आपको पूरी ज़िंदगी उसी स्टेट में काटनी पड़ेगी। लेकिन अगर फॉर्चुनेटली आपको अपना स्टेट मिल भी जाता है तो आप किसी एक डिवीज़न पर तीन साल से ज़्यादा नहीं रुक सकते हैं और ना ही किसी एक सिटी में मैक्सिमम छः साल से ज़्यादा रुक सकते हैं, मतलब आपकी सिटी चेंज होती रहेगी।
मतलब आप अपने होम स्टेट में होकर भी एक जगह नहीं टिक पाएंगे। दूसरा ये है कि इसमें जो वर्क है वो बहुत ही बोरिंग है और क्लरिकल है। ऑफिस के बाहर आपको सब क्लर्क या बाबू ही समझेंगे, बाहर की दुनिया को नहीं पता है कि DIVISIONAL ACCOUNTANT क्या होता है। वो आपको बाबू की तरह ही ट्रीट करेंगे। ऑफिस के बाहर आप अपनी पावर को उतना इंजॉय नहीं कर पाएंगे जितना कि CGL की अदर जॉब में आप इंजॉय करते हैं। अगला ये है कि आप एम्प्लॉई तो सेंट्रल गवर्नमेंट के होंगे, लेकिन आप स्टेट गवर्नमेंट के ऑफिस में पोस्टेड होंगे, तो जो आपकी SALARY है वो भी स्टेट गवर्नमेंट से ही आएगी। और जो स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ होते हैं उन्हें SALARY इशू बहुत ज़्यादा फेस करना पड़ता है, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ की SALARY डिले होती रहती है और रुक भी जाती है, जो आपके साथ भी हो सकता है, तो इसके लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा। अगला ये है कि हो सकता है आपको लोकल कॉन्ट्रैक्टर से हेरेसमेंट भी फेस करना पड़े, क्योंकि वो अपना बिल पास करवाने के लिए आपको प्रेशराइज करेंगे, तो आपको मेंटली बहुत स्ट्रांग और प्रिपेयर होना पड़ेगा। अगर आप मेंटली वीक हैं तो आपको इस कंडीशन में दिक्कत आ सकती है। तो ये थी DA की कंप्लीट JOB PROFILE. उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी और प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.